नमस्ते। आइए अब हम देखते हैं कि किस प्रकार से हम एक email का जवाब दे सकते हैं या उसको किसी और व्यक्ति को forward कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने email क्लाइंट पर जाकर के चेक करिए कि आपको कोई नया email आया है कि नहीं। मैं यहाँ पर मोजिला थंडरबर्ड क्लाइंट का इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसमें देखने के लिए यहाँ मैं अपने टूल बार पर जाके गेट मेल के कमांड बटन को दबाऊँगा। इसके दबाते ही नीचे देखें तो यहाँ पे ये चेक कर रहा है कोई मैसेज आया है कि नहीं। ये देखिए, एक नया मैसेज आया है और चलिए इसको क्लिक कर कर देखते हैं। ये मैसेज पढ़ने के लिए आप नीचे प्रीव्यू पेन से पढ़ सकते हैं। इस मैसेज को reply करने के लिए आप यहाँ पर reply बटन पर क्लिक करें। reply बटन पर क्लिक करते ही उस मैसेज में जो भी जितना लिखा हुआ है वो नीचे आएगा और इसके ऊपर आप अपना जवाब लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं thank you for your email लिख करके भेज रहा हूँ। भेजने के लिए सेंड बटन दबा सकते हैं। अच्छा, एक चीज और मैं बता दूँ तो जैसे ही आप reply बटन दबाएँगे तो आपको ये टू फील्ड अपने आप भर जाएगी, क्योंकि आपके email क्लाइंट को पता है कि आप किस व्यक्ति को जवाब दे रहे हैं। जिसका मेल आया है उसी को जवाब दे रहे हैं, तो उसका email एड्रेस अपने आप यहाँ पर टू में आ जाएगा। तो आपको email एड्रेस दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ ही साथ जो आपका सब्जेक्ट है उसमें आर ई कोलन करके सबसे पहले लिखा हुआ आएगा। इसका मतलब है कि आप ये email का reply कर रहे हैं। reply करने के लिए सेंड बटन दबाएँ। ये कनेक्ट हो गया है मेरे मेल सर्वर को और ये मेल भेज रहा है। इस वक्त मेल चला गया। अब इसी email को अगर आपको किसी को forward करना है, किसी और व्यक्ति को forward करना है, तो उसके लिए यहाँ पर दिए गए forward बटन को क्लिक करें। आप ये ज़रूर सुनिश्चित कर लें कि आपने सही email चुना हुआ है forward करने के लिए।
अगर आपने ये email चुन के forward दबाया तो आपका ये email forward होगा। अगर आपने ये ऊपर वाला email forward करना चाहते हैं तो पहले सुनिश्चित कर लें कि कौन सा email forward करना चाह रहे हैं, उस पर क्लिक करके और फिर forward बटन दबाएँ। forward बटन दबाने से आपके Computer क्लाइंट को बिल्कुल नहीं मालूम रहता है कि आप ये किस नए व्यक्ति को forward कर रहे हैं। तो forward करने के लिए आप यहाँ पे अपना email एड्रेस डालें। जैसे ये एक नया email एड्रेस मैं डाल रहा हूँ। तथा आप ये देख लें, सब्जेक्ट में जैसे ही आप forward करेंगे तो एफ डब्ल्यू डी कोलन लिखा हुआ आ जाएगा। इसका मतलब है कि ये फॉरवर्डेड email है। और इसको सेंड दबाएँ तो ये कनेक्ट करेगा आपके email सर्वर को और मेल भेज देगा। तो आपने देखा कितना आसान है किसी भी email का reply करना तथा उसको forward करना। अब आप खुद अपने email क्लाइंट पर email भेजिए, email का reply करिए, email forward करिए।